जय हिंद, कैसे हैं आप सब। तो आज हम बात करेंगे नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन के बारे में। आखिर क्यों यह हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रखता है और भारत का इसमें क्या योगदान होने वाला भविष्य में। देखिए, आप जान ही रहे हैं कि भारत में ऊर्जा की आवश्यकता कितनी ज़्यादा दिन पर दिन बढ़ रही है। इसके अतिरिक्त हमारे पास जो आवश्यक ऊर्जा के स्रोत हैं वो विदेश, हम विदेशी स्रोतों पर निर्भर हैं। हम जितने भी ऊर्जा के लिए कार्य करते हैं उसमें विदेशी स्रोतों पर निर्भर हैं। वो चाहे गैस हो, फ्यूल हो, मतलब फ्यूल में जितने भी हैं जैसे गैस हो, ऑयल हो, या फिर मान लीजिए कि हम न्यूक्लियर कोई भी फ्यूल यूज करें तो वो भी हमें इंपोर्ट करना पड़ता है। तो इसी के को आधार मानते हुए भारत सरकार ने अपना खुद का एक जो स्वच्छ हाइड्रो हाइड्रोजन को निर्माण करने की दिशा में एक कदम उठाया है। तो इसका उद्देश्य क्या होगा, 2030 तक भारत में लगभग 125 gigawatt की अक्षय ऊर्जा क्षमता को जोड़ने के साथ साथ प्रतिवर्ष कम से कम 5 मिलियन Metric Tonne की जो ग्रीन हाइड्रोजन उत्पादन क्षमता का विकास करना है। इनका कुल लक्ष्य निवेश के 8 लाख करोड़ रुपए से का जो है अधिक, इससे मतलब 8 लाख करोड़ रुपए से अधिक का जो है निवेश करना है। इसके अतिरिक्त तकरीबन 6 लाख रोजगार जो है इससे सृजित होने की उम्मीद है। तो नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन क्या है, भारत सरकार ने हाल ही में नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को मंजूरी दी थी, आपको पता ही है कि। और आप देख सकते हैं कि जो ग्रीन हाइड्रोजन है वो किस प्रकार से डेवलप किया जाएगा। देखिए, जो ग्रीन हाइड्रोजन का मतलब ये है कि इसमें जो है कार्बन के जो कार्बन एमिशन की मात्रा होगी, यानी कार्बन उत्सर्जन की मात्रा होगी, वो लगभग जीरो होगी। ऐसा इसलिए क्योंकि जो है जल के इलेक्ट्रोलिसिस से, विद्युत अपघटन से जो इसका निर्माण किया जाता है। तो जो हाइड्रोजन होते हैं मतलब निर्माण के आधार पर कई टाइप के होते हैं, grey hydrogen, blue hydrogen, turquoise hydrogen, green hydrogen, brown hydrogen, orange hydrogen, कई तरह के होते हैं। Yellow hydrogen, white hydrogen, purple pink hydrogen. तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि ग्रे हाइड्रोजन में नेचुरल गैस से बनती है और कार्बन डाइऑक्साइड की कुछ मात्रा जो है निकलती है और इसमें हाइड्रोजन बनता है। फिर ब्लू हाइड्रोजन होता है, ये भी नेचुरल गैस से बनती है, इसमें अंडरग्राउंड स्टोरेज होता है सी ओ टू के लिए और हाइड्रोजन बनता है। और ग्रीन हाइड्रोजन में जो वाटर जाएगा उसमें जो है इलेक्ट्रिसिटी के द्वारा जो है उसे इलेक्ट्रोलाइसिस किया जाएगा उसका, फिर जो है ऑक्सीजन फ्री होगी, जो कि हमारे लिए बहुत ही लाभकारी है, आप समझ ही रहे हैं। और हाइड्रोजन जो है स्टोर होगा फ्यूल के रूप में। तो ग्रीन हाइड्रोजन क्या है, सोलर या विंड पावर प्रोजेक्ट की बिजली के इस्तेमाल से पानी को इलेक्ट्रोलाइज कर निकाली जाने वाली जो हाइड्रोजन को ग्रीन हाइड्रोजन कहते हैं। ग्रीन हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन भी कहा जाता है। ग्रीन हाइड्रोजन को सबसे स्वच्छ ईंधन माना जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि इसके उत्पादन या इस इस्तेमाल में कोई भी कार्बन फुटप्रिंट नहीं छूटता है। लेकिन ग्रीन हाइड्रोजन के उत्पादन में बहुत ज़्यादा खर्चा आता है। हाइड्रोजन के कलर कोड्स क्या बताते हैं, रंग से पता चलता है कि हाइड्रोजन कहाँ से निकाली गई है। जी हाँ, जो अब मैंने अभी आपको बताया नहीं था कि pink pink, blue, green, yellow, orange, black, brown, green, ये सभी जो हाइड्रोजन इनका नाम है, कलर कोड्स बनाए गए हैं, ये बताते हैं कि ये किस प्रकार से निकाले जा रहे हैं। तो फिलहाल नेचुरल गैस से निकाली जाने वाली ग्रे हाइड्रोजन सबसे ज़्यादा यूज होती है। कोयले के गैसीकरण से ब्राउन या भूरी हाइड्रोजन निका, निकाली जाती है। इस प्रक्रिया से बाई प्रोडक्ट के रूप में ग्रीन हाउस गैसें भी निकलती हैं। ब्लू हाइड्रोजन को carbon capture and storage facility में बंद ग्रीन हाउस गैसों से निकाला जाता है। तो हाइड्रोजन का क्या इस्तेमाल है आपको बताना कि जितने भी हमारे जीवन में का, कार्य होते हैं ना, उन सभी में लगभग हाइड्रोजन की बहुत अधिक मात्रा होती है और औद्योगिक स्तर पर भी इसकी बहुत डिमांडेशन है। फिलहाल हाइड्रोजन का इस्तेमाल तेल रिफाइनरियाँ, स्टील, फर्टिलाइजर्स, बल्क केमिकल्स जैसी बड़ी इंडस्ट्रीज में होता है। एक अहम इस्तेमाल इसे सीएनजी और पीएनजी से ब्लेंड करना होगा भविष्य में, ताकि उनके उत्सर्जन को साफ किया जा सके। जी हाँ, जितना हाइड्रोजन किसी चीज़ में रहेगी वो उतना ही अच्छा प्रकृति के लिए ठीक होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि Environment ecology की जो समस्या थी, जिससे कार्बन एमिशन या फिर बहुत ज़्यादा ग्रीन हाउस गैसें बढ़ रही थी, उस उन्हें रोकने में काफ़ी हद तक जो है हाइड्रोजन कार्य करेगी। क्योंकि हाइड्रोजन जब भी जल से रिएक्शन करेगा, मतलब ऑक्सीजन से रिएक्शन करेगा, तो जल ही होगा, ये जलवाष्प मात्रा बनेगी, तो वो हमारे लिए कोई हानिकारक नहीं है। तो ग्रीन हाइड्रोजन मिशन कब लॉन्च किया गया? नवंबर 2020 में तीसरी renewable energy invest investors meet में जो है पीएम नरेंद्र मोदी ने एक जो है ड्राफ्ट रखा था। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने एक फरवरी 2021 को बजट भाषण में रोड मैप दिखाया। 17 फरवरी 2022 को ऊर्जा मंत्रालय ने ग्रीन हाइड्रोजन और ग्रीन अमोनिया की नीतियों में बदलाव को नोटिफाइड किया। इसके बाद अभी इसी साल 4 जनवरी को कैबिनेट ने बाजार में कदम रखने के लिए इंसेंटिव पैकेज को मंजूरी दी। इसके अतिरिक्त आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी मध्य प्रदेश में जो ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट 2023 था, उसमें उन्होंने कहा था कि हमने हाल ही में ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को मंजूरी दी है। इसमें 8 लाख करोड़ रुपए के बजट के साथ विकास की अत्यधिक संभावनाएं हैं। यह न केवल भारत की बल्कि विश्व की भी जरूरतों और मांगों को पूरा करने में सक्षम होगा। आपको बता दें, यह इन्वायरमेंट और ecology, इसके अतिरिक्त जो पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा था उनमें सुधारने की दिशा में बहुत ही अच्छा कदम भी होगा। हाइड्रोजन मिशन का क्या लक्ष्य है? तो क्लाइमेट एक्शन और Energy ट्रांजिशन में भारत की पोजीशन को मजबूत करना है, साथ ही Energy इंपोर्ट्स पर निर्भरता कम करना। ग्रीन हाइड्रोजन से भारत अपने ऊर्जा जो Energy इंपोर्ट बिल थी उसमें तकरीबन 1 लाख करोड़ रुपए की सेविंग करना है, बचत करना है। इसके अतिरिक्त जो ट्रेडिशनल फ्यूल्स हैं जैसे कि ऑयल है, गैसेज है, पेट्रोलियम्स है, सीएनजी है, एलएनजी है, इन सभी के जगह इसके इस्तेमाल से महँगी गैस के शिपमेंट में तकरीबन अड़सठ प्रतिशत की कटौती हो सकती है। गवर्नमेंट का टारगेट है कि भारत 2030 तक ग्लोबल ग्रीन हाइड्रोजन डिमांड के 10 प्रतिशत तक पहुंच जाए। जी हाँ, मतलब जो जितना ग्लोब में उत्पादित हो रहा होगा उसका कम से कम 10 प्रतिशत मात्रा भारत के द्वारा जो है प्रोडक्ट प्रोड्यूस किया जाए, मतलब उत्पादन किया जाए उसका। हाइड्रोजन कितनी खर्चीली है? तो ग्रीन हाइड्रोजन के दाम कई फैक्टर्स पर निर्भर करते हैं, सोर्स, बाजार की स्थितियाँ और करेंसी रेट्स पर। अभी ग्रीन हाइड्रोजन पर तीन सौ रुपये प्रति के जी की लागत आती है। नेचुरल गैस से ग्रे हाइड्रोजन निकालने पर औसत एक सौ तीस रुपये पर के जी की लागत आती है, लेकिन यूक्रेन संकट के बाद से यह तकरीबन दो सौ से ढाई सौ रुपये पर के जी हो गई है।
अब ग्रीन हाइड्रोजन के लिए इकोसिस्टम तैयार करने के लिए भारत कितना इंसेंटिव दे रहा है, तो आपको बता दें टू बिलियन डॉलर से थोड़ा ज़्यादा। यह ज़्यादातर रकम जो है, जो राशि है वो पंद्रह gigawatt की घरेलू इलेक्ट्रोलाइजर मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी को बढ़ाने में खर्च होगी। सरकार को उम्मीद यह है कि 2030 तक भारत की क्षमता 60 gigawatt की हो जाएगी, जो दुनिया में सबसे ज़्यादा होगी। बाकी बचे पैसे का इस्तेमाल स्ट्रेटजिक इन्वेंशन के लिए होगा। जी हाँ, अब आप देख ही रहे हैं कि जितने भी नई गाड़ियाँ आ रही हैं वो या तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स होंगी या फिर हाइड्रोजन फ्यूल सेल पर आधारित होंगी। अभी हाल ही में जर्मनी और चीन ने जो है हाइड्रोजन फ्यूल सेल और हाइड्रोजन से चलने वाली जो है ट्रेन का जो है उद्घाटन किया था, उसे लॉन्च किया था। उन्होंने सक्सेसफुली जो है इसका एक ट्रायल भी किया और अभी उन्होंने एक दो ट्रेन जो है चला भी रहे हैं। भारत भी इस दिशा में काफ़ी ज़्यादा अपने कदम को मजबूत किया हुआ है। और आपको बताना कि इस साल के अंत तक, मतलब 2023 के अंत तक भारत भी जो है हो सकता है कि कोई भी हाइड्रोजन रिलेटेड जो है पब्लिक ट्रांसपोर्ट जारी कर सके या आधिकारिक रूप से उसे जो है वो प्रारंभ कर सकता है। तो और कौन कौन से देश ग्रीन हाइड्रोजन को प्रमोट कर रहे हैं, तो आज ऑफिशियल दस्तावेज बताते हैं कि कम से कम 25 देश ग्रीन हाइड्रोजन के लिए काम कर रहे हैं। जर्मनी ने सबसे ज़्यादा 10.3 बिलियन यूएस डॉलर की पेशकश की है। United State 9 billion dollar, France 8.2 billion US dollar and European Union 4.3 billion US dollar दे रहा है। कौन सी भारतीय कंपनियां ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट्स में पैसा लगा रही हैं? तो देखिए, बहुत सारी जो गवर्नमेंट कंपनियां हैं, वो चाहे इंडियन ऑयल हो, गेल हो, कमर्शियल स्केल पर ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट्स की घोषणा की है। इसके अतिरिक्त इसी हफ्ते एनटीपीसी देश की पहली ऐसी इकाई बनी जिसने पीएनजी में ग्रीन हाइड्रोजन ब्लेंड किया है। इसके अतिरिक्त गेल और आई आईओसी ने भी सीएनजी को ग्रे हाइड्रोजन संग ब्लेंड करने के पायलट प्रोजेक्ट्स चला रखे हैं। ऑयल इंडिया लिमिटेड ने असम के काजीरंगा नेशनल पार्क में हाइड्रोजन बसें लगाई हुई हैं। यहाँ मैंने आपसे कहा था ना कि कुछ जो है जहाँ पे जो है हाइड्रोजन वाली जो व्हीकल्स हैं वो पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर चल रहे हैं, तो असम में चल रहे हैं ऐसे हाइड्रोजन बसें। अभी जो है कुछ सीमित मात्रा में चल रहे हैं, लेकिन भविष्य में जो है मतलब इसी साल के अंत तक जो है इनकी संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो Reliance Industries Limited, Adani group, ACME group जैसे बड़े जो प्राइवेट फर्म हैं वो भी ग्रीन हाइड्रोजन सेक्टर के लिए बड़ी प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहे हैं और उन्होंने भी इसकी इसे लागू करने के लिए जो है योजनाएं बना ली हैं। अब हाइड्रोजन के साथ परेशानी क्या है, तो हाइड्रोजन बेहद ही बहुत ज्वलनशील पदार्थ है और साथ में ये विस्फोट के साथ ज्वलनशील होता है क्योंकि इसका ऊर्जा घनत्व काफ़ी ज़्यादा होता है। इसे ट्रांसपोर्ट या स्टोर करने में बहुत ही खतरा है। ऐसे में दो विकल्प हैं, इस्तेमाल वाली जगह के पास ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट्स लगाए जाएं और ग्रीन पावर को दूर से लाया जाए, या फिर गैस को लिक्विड अमोनिया में कन्वर्ट करके ट्रांसपोर्ट किया जाए। दोनों विकल्प का असर प्रोजेक्ट की अर्थव्यवस्था पर भी पड़ेगा। जी हाँ, आप जान ही रहे हैं ग्रीन हाइड्रो मतलब जो भी हाइड्रोजन गैस होती है बहुत ही विध्वंसक होती है, बहुत ही विनाशकारी होती है। जिसकी जितनी भी अच्छाइयाँ हैं उतनी ही इसकी बुराइयाँ हैं। सबसे बड़ी बुराई इसकी है कि बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लेमेबल होती है, बहुत ज़्यादा ज्वलनशील होती है। थोड़ा सा भी इसके पास चिंगारी या आग की कोई भी स्थिति होती है, ये नॉर्मल रूप से नहीं जलेगा जैसे अन्य कोई फ्यूल जलते हैं। ये बहुत ज़बरदस्त विस्फोट करता है, धमाके के साथ जलता है।
इससे पोल्यूशन का कोई खतरा नहीं है, बस धमाके मतलब ज्वलनशील है, इस वजह से विस्फोट हो सकता है, काफ़ी ज़्यादा जो है नुकसान होगा, आसपास की जो चीज़ें हैं वो जल जाएंगी, चूँकि इसका जो कैलोरी मान होता है ऊष्मीय मान बहुत ज़्यादा होता है। तो इस प्रकार से जो है भारत सरकार जो है ग्रीन हाइड्रोजन मिशन को एक्सेलरेट कर रही है। यदि ग्रीन हाइड्रोजन मिशन जितनी जल्दी सफल हो जाएगा तो भारत की जो अर्थव्यवस्था है उस पर भी बहुत ज़्यादा जो है भार, काफ़ी हद तक जो फ्यूल का भार था, फ्यूल इंपोर्ट का, वो कम हो जाएगा। इसके अतिरिक्त जो है हमारी इन्वायरमेंट और ecology, पर्यावरण और को भी काफ़ी ज़्यादा लाभ होगा।